नमस्कार, मैं प्रज्ञा धर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिकों की ओर से देश के विभिन्न हिस्सों में जलवायु परिवर्तन के असर पर एक रिसर्च की गई है। इस अध्ययन के जो परिणाम सामने आए हैं उनके मुताबिक 2060 तक भारत के ऐसे कई शहर होंगे जिनमें हीट वेव का समय बढ़ जाएगा। रिसर्च के मुताबिक यह 12 से 18 दिनों तक की हो सकती है। खासतौर से उत्तर पश्चिम भारत में 30 दिन के अंदर औसतन चार हीट वेव चल सकती है, जिससे हीट स्ट्रोक के मामलों में भी बढ़ोतरी हो सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज महाराष्ट्र में छियासी लाख से अधिक किसानों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से पचहत्तर सौ करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाएं शुरू की हैं। एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि मोदी शिरडी में प्रसिद्ध श्री साई बाबा मंदिर में पूजा अर्चना के बाद इसके नए दर्शन कतार परिसर का उद्घाटन किए। इसके बाद वह नीलवंडे बांध का जल पूजन किए और बांध के नहर नेटवर्क को राष्ट्र को समर्पित कर बाद में लगभग पचहत्तर सौ करोड़ रुपए की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करने के लिए शिरडी में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में भाग लिए। BPSC द्वारा ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा के बाद पास हुए अभ्यर्थियों को अपने मूल स्कूलों में ही सेवा देनी होगी। पूरा आदेश में संशोधन कर विभाग ने नया फरमान जारी किया है। प्रदेश के सभी जिलों के शिक्षा अधिकारियों को इस संबंध में लेटर भी जारी किया जा चुका है। आपको बता दें कि इससे पहले के के पाठक ने तेईस अक्टूबर को पत्र जारी कर दो नवंबर को अपॉइंटमेंट लेटर मिलने की बात कही थी। वहीं यह भी कहा गया था कि अपॉइंटमेंट लेटर में जिस स्कूल का नाम दिया जाएगा वहां सेवा देनी होगी। देश में वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर बुधवार को पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में समिति की दूसरी बैठक हुई। इसमें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, पूर्व सॉलिसिटर जनरल हरीश साल्वे, जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम गुलाम नबी आजाद के अलावा विधि आयोग के चेयरमैन ऋतुराज अवस्थी मौजूद रहे। इस दौरान लॉ कमीशन की ओर से एक पूरा रोड मैप पेश किया गया। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बैठक में लॉ कमीशन ने जानकारी दी है कि वन नेशन वन इलेक्शन को अगर देश में लागू करना है तो उसके लिए कानून और संविधान में क्या संशोधन करने पड़ेंगे। संयुक्त राष्ट्र ने अपनी एक रिपोर्ट में चेतावनी दी है कि भारत भूजल की कमी के कारण चरम बिंदु की ओर बढ़ रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि गंगा बेसिन के कुछ इलाकों पहले से ही इस चरम बिंदु को पार कर चुके हैं और 2025 तक इसका असर दिखना भी शुरू हो जाएगा। इंटरकनेक्टेड डिजास्टर रिस्क रिपोर्ट 2023 नाम से प्रकाशित इस रिपोर्ट को संयुक्त राष्ट्र university institute for environment and human security ने तैयार किया है। देश में एक बार फिर इंडिया और भारत को लेकर बयानबाजी तेज हो गई है। राजनीतिक दल केंद्र की मोदी सरकार पर जमकर निशाना साध रहे हैं और ऐसा इसलिए क्योंकि एनसीईआरटी पैनल ने सभी एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तकों में इंडिया का नाम बदलकर भारत करने का प्रस्ताव दिया है। एनसीईआरटी पैनल की सिफारिश पर आप प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ ने कहा कि हमें भारत या इंडिया से कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं कि पीएम मोदी को इंडिया से दिक्कत है और यह इंडिया गठबंधन बनने के बाद ही हुआ है। हमारे संविधान में इंडिया और भारत दोनों का इस्तेमाल होता है और दोनों का उपयोग किया जाना चाहिए। खालिस्तान समर्थक हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को लेकर भारत और कनाडा के बीच विवाद जारी है। इसी बीच भारत ने कनाडा के लोगों के लिए वीजा सेवा फिर से बुधवार को शुरू कर दी है। कनाडा के ओटावा में मौजूद भारत के उच्चायोग ने सोशल मीडिया एक्स पर बताया कि वीजा सेवा प्रवेश visa, business visa, medical visa और कॉन्फ्रेंस वीजा की श्रेणी में ही शुरू किया गया है। उच्चायोग ने कहा कि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए अस्थायी तौर पर वीजा देने पर पहले रोक लगाई गई थी। ऐसे में सुरक्षा स्थिति रिव्यू करने के बाद वीजा सर्विस दोबारा से शुरू की गई है। फैसला गुरुवार से लागू होगा।
अप्रैल दिसंबर के दौरान तस्करी किए गए सोने की जब्ती करीब तिरालीस प्रतिशत बढ़कर 2000 किलोग्राम हो गई। इसमें से अधिकतर सोना म्यांमार, नेपाल और बांग्लादेश की सीमाओं के जरिए भारत में लाया गया। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के चेयरमैन संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि पिछले साल अप्रैल सितंबर में 1400 किलोग्राम सोना जब्त किया गया था, जबकि पूरे वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस में करीब 3800 किलोग्राम सोना जब्त किया गया है। supreme court ने राजस्थान उच्च न्यायालय द्वारा पारित एक आदेश को चुनौती देने वाली अपील का निस्तारण करते हुए कहा कि न्यायाधीशों को अनुशासन का पालन करना चाहिए और तब तक कोई मामला नहीं लेना चाहिए जब तक इसे विशेष रूप से मुख्य न्यायाधीश ने नहीं सौंपा हो। शीर्ष अदालत ने कहा कि मुख्य न्यायाधीश द्वारा विशेष रूप से नहीं सौंपे गए मामलों को लेना घोर अनौचित्य का कार्य है। शीर्ष अदालत ने आश्चर्य जताया कि प्राथमिकियों को एक साथ जोड़ने के लिए दीवानी रीट याचिका पर कैसे विचार किया जा सकता है। स्कूली बच्चों के लिए चंद्रयान तीन पर राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद द्वारा सुझाई गई पठन सामग्री में विज्ञान को पौराणिक कथाओं के साथ मिला देने के मामले ने तर्कवादियों और शिक्षाविदों को नाराज कर दिया है। द हिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक उनका यह भी तर्क है कि पठन सामग्री में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन और वैज्ञानिकों के योगदान के बजाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का महिमा मंडन किया गया है। दिलचस्प बात यह है कि सत्रह पन्नों की पाठ्य सामग्री में हर जगह इंडिया को भारत कहा गया है। मॉब लिंचिंग की घटनाओं में शामिल लोगों पर भी हत्या के मुकदमे की तरह ही धाराएं बन सकती है और सजा ए मौत एवं उम्र कैद की सजा मिल सकती है। इस संबंध में संसदीय समिति विचार कर रही है। समिति की ओर से तीन आपराधिक कानून में बदलाव की सिफारिश हो सकती है। जाति एवं संप्रदाय के आधार पर मॉब लिंचिंग करने वाले लोगों को कड़ी सजा दिलाने की मांग उठती रही है। अब तक मॉब लिंचिंग के मामले में सात साल तक की सजा का प्रावधान रहा है, जिसे अब बदलकर फांसी और उम्र कैद तक करने का प्रावधान रखा जा सकता है। लगातार बढ़ते स्कैम और फ्रॉड को रोकने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। लोगों को ठगी का शिकार होने से बचाने के लिए अब दूरसंचार विभाग ने सिम खरीदने के नियमों में भी बदलाव किया है। एक दिसंबर 2023 से पूरे देश में सिम खरीदने के लिए नियम लागू किए जाएंगे। नियमों के लागू होने के बाद एक आईडी पर लिमिटेड सिम ही खरीदे पाएंगे, यानी एक्स्ट्रा सिम खरीदने पर नकेल कसेगी। अगर आप बिहार बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके लिए ये खबर बेहद ही महत्वपूर्ण हो सकती है। बिहार के शिक्षा सचिव के के पाठक द्वारा लगाए गए कड़े नियमों के बाद बिहार के दो दशमलव छह छह लाख छात्र छात्राओं को मैट्रिक और इंटर की बोर्ड परीक्षा से वंचित कर दिया गया है। बोर्ड द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में नौवीं से बारहवीं कक्षा से लगातार अनुपस्थित रहने वाले छात्रों को सेंटअप परीक्षा में भी शामिल नहीं होने दिया जाएगा। मिजोरम विधानसभा के लिए सात नवंबर को होने वाले चुनाव के वास्ते कम से कम तीन हजार पुलिसकर्मी और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों की चार सौ पचास टुकड़ी तैनात की जाएगी। मिजोरम के मुख्य निर्वाचन अधिकारी मधुप व्यास ने बुधवार को कहा कि निर्वाचन आयोग सुचारू, स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण चुनाव सुनिश्चित करने के लिए बड़े पैमाने पर प्रयास कर रहा है। व्यास ने यहां संवाददाताओं से कहा, सीमा सुरक्षा बल कर्मियों की दस कंपनियां और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल तथा सशस्त्र सीमा बल की पांच पांच कंपनियां पहले ही मिजोरम पहुंच चुकी है और अपने तैनाती स्थानों पर है।
BIG BOSS ओटीटी दो के विनर रहे एलविश यादव को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। बताया जा रहा है कि एलविश से कुछ अनजान लोगों ने एक करोड़ की रंगदारी मांगी है। ऐसे में गुरुग्राम पुलिस ने social media influencer Elvish Yadav की शिकायत पर अज्ञात बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। पच्चीस अक्टूबर को एलविश यादव से गाँव वजीराबाद के पास एक फोन के माध्यम से एक करोड़ रुपए देने की डिमांड रखी गई थी। ये कॉल किसने की एलविश को नहीं पता। ऐसे में उन्होंने अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ गुरुग्राम के सेक्टर तिरपन थाने में मुकदमा नंबर तीन सौ अंठावन दर्ज कराया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अयोध्या में राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह भगवान राम के करोड़ों भक्तों की भावनाओं को प्रतिबिंबित करेगा। एक आधिकारिक बयान के मुताबिक श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के पदाधिकारियों ने प्रधानमंत्री मोदी से मिलकर उन्हें श्री राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर अयोध्या आने के लिए बुधवार को आमंत्रित किया। यह कार्यक्रम अगले वर्ष बाईस जनवरी को होने की उम्मीद है। दुनिया की जानी मानी अमेजन नदी में इस बार कई जगहों पर सूखे की स्थिति है। इससे कई जगहों पर तेजी से अमेजन का जलस्तर घटा है। जलस्तर घटने से अमेजन नदी की चट्टानों के देखने के लिए भीड़ उमड़ रही है। हैरत अंगेज बात है कि अमेजन नदी के इन चट्टानों पर मानव चेहरों वाली सैकड़ों आकृतियां पाई गई हैं। वैज्ञानिकों ने अनुमान लगाया है कि मानव चेहरों वाली ये आकृतियां एक हजार से दो हजार वर्ष या उससे भी पुरानी हो सकती है। ये चट्टानें अमेजन नदी के किनारे की है। यह प्राचीन मानव सभ्यताओं का एक और प्रमाण है। प्राचीन मानवों के इतिहास में अमेजन नदी के किनारे मनुष्यों की बस्ती होने के पहले भी कई प्रमाण मिल चुके हैं। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में जो मैच खेले जा रहे हैं उसमें स्टेडियम में लाइट शो होता है, जिसका फैंस काफी लुत्फ भी उठा रहे हैं। लेकिन इस लाइट शो से ऑस्ट्रेलिया ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल बिल्कुल भी खुश नहीं है। ग्लेन मैक्सवेल का मानना है कि इस लाइट शो से खिलाड़ियों को दिक्कत होती है और यह बहुत ही बेवकूफ़ी भरा आइडिया है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर की सोच इस मामले में बिल्कुल अलग है। वार्नर का मानना है कि फैंस के बिना कुछ नहीं हो सकता और यह लाइट शो फैंस के लिए किया जाता है। पूर्व तट रेलवे से मिली जानकारी के मुताबिक पूर्वी तटीय क्षेत्र में वंदे भारत में यात्रा करने वाले यात्रियों के आंकड़ों के अनुसार कुल यात्रियों में से औसतन सैंतालीस दशमलव छह प्रतिशत युवा और 25 से 50 वर्ष के आयु वर्ग के श्रमिक वर्ग के हैं, जो परिवहन के अन्य साधनों से ऊपर वंदे भारत एक्सप्रेस पसंद करते हैं। पुरी हावड़ा और पुरी राउरकेला के बीच वंदे भारत में यात्रा करने वाले सभी आयु वर्ग के यात्रियों में यह आयु वर्ग सबसे अधिक है। प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है। कोरोना महामारी के बाद भारत का सकल घरेलू उत्पाद सात प्रतिशत से अधिक की दर से लगातार बढ़ रहा है। भारत की सफलता की कहानी ने वैश्विक आर्थिक प्रणाली में इसकी दृश्यता और प्रभाव को बढ़ाया है। इसके अलावा वैश्विक विकास में इसका योगदान पंद्रह प्रतिशत रहा है। यदि विश्व एक वर्ष में अपने सकल घरेलू उत्पाद में सौ डॉलर जोड़ता है तो भारत में से पंद्रह डॉलर आता है। भारत सरकार टेस्ला जैसे उच्च स्तरीय तकनीकी रूप से उन्नत वाहन निर्माताओं के उद्देश्य से एक नीति ढांचे पर विचार कर रही है। हालांकि अगर एलोन मस्क के नेतृत्व वाली टेस्ला चीन में निर्माण करना चाहती है और भारत में बेचना चाहती है तो रियायतें नहीं दी जाएंगी। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी का एलन मस्क की टेस्ला के लिए एक स्पष्ट संदेश है। ईटी के साथ एक इंटरव्यू में नितिन गडकरी ने कहा कि टेस्ला को भारत में स्वागत है, लेकिन अगर वह कारों को भारत में बनाती है तो।
Virat kohli 5 नवंबर 2023 को अपना 35वां जन्मदिन मनाएंगे। वहीं कोहली के 35वें जन्मदिन से पहले पूर्व दिग्गज भारतीय बल्लेबाज सुनील गावस्कर ने बड़ी भविष्यवाणी कर दी है। दरअसल सुनील गावस्कर का कहना है कि कोहली अपने जन्म वाले दिन यानी 5 नवंबर को साउथ अफ्रीका के खिलाफ मुकाबले में अपना 50वां वनडे शतक लगाएंगे। वनडे में कोहली अब तक शतकों के मामले में 48 का आंकड़ा छू चुके हैं। बीते रविवार न्यूजीलैंड के खिलाफ धर्मशाला में खेले गए मुकाबले में कोहली ने शतक से चूकते हुए पंचानवे रनों की पारी खेली थी। मौसम बदलने के साथ ही देश में डेंगू के कहर ने दस्तक दे दी है। यूं तो हर साल इस मौसम में डेंगू के मच्छर से काटने वाली इस बीमारी से लोग संक्रमित होते हैं, लेकिन इस बार डॉक्टरों ने इसे लेकर चेतावनी दी है। डॉक्टरों का कहना है कि सामान्य तौर पर स्वस्थ लोग डेंगू की बीमारी इलाज के बाद ठीक हो जाती है, लेकिन कोरोना संक्रमण की वजह से ये बीमारी कई लोगों के लिए खतरनाक और जानलेवा साबित हो सकती है। सरकार ने जहां केंद्रीय कर्मचारियों को डीए का तोहफा दिया है, वहीं दीपावली से पहले किसानों को भी बल्ले बल्ले कर दी है। जी हां, विगत दिवस हुई जी हां, विगत दिवस हुई कैबिनेट की बैठक में केंद्रीय कैबिनेट ने फर्टिलाइजर सब्सिडी बाईस हजार तीन सौ तीन करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। इसकी घोषणा किसी और ने नहीं बल्कि केंद्रीय कैबिनेट मंत्री अनुराग ठाकुर ने स्वयं की है। ये घोषणा रबी सीजन दो हजार तेईस चौबीस को ध्यान में रखते हुए की गई है। हालांकि आपको बता दें कि इस साल पिछले साल की तुलना में सब्सिडी में सत्तावन फीसदी की कमी आई है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की प्रबंध निदेशक क्रिस्टालिना जॉर्जिवा का कहना है कि इजरायल और हमास के बीच जारी संघर्ष वैश्विक अर्थव्यवस्था पर एक और काले बादल की तरह है। इस जंग ने वैश्विक अर्थव्यवस्था के क्षितिज को अंधकारमय कर दिया है और इससे विश्व आर्थिक दृष्टिकोण खराब हो सकता है। हालांकि हम बारीकी से स्थिति पर नजर रखे हुए हैं। उन्होंने कहा कि आईएमएफ की पहली चिंता युद्ध के कारण खत्म हुए जीवन को लेकर है। संघर्ष के व्यापक और अनिश्चित प्रभाव पहले से ही स्पष्ट थे। देश भर के धार्मिक स्थलों पर श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। नवरात्रि के दौरान जम्मू के रियासी जिले में त्रिकुटा की पहाड़ी पर विराजित मां वैष्णो देवी के दर्शन करने का रिकॉर्ड चार लाख श्रद्धालु पहुंचे। जनवरी से अब तक यहां अस्सी लाख से अधिक श्रद्धालु पहुंच चुके हैं। ऐसे में इस साल तक श्रद्धालुओं का उज्जैन महाकाल मंदिर में इस साल कुल आंकड़ा आसानी से एक करोड़ मशीन लगने के बाद से अब तक दो दशमलव चार के पार कर जाएगा। इससे पहले सिर्फ दो हजार बारह में ही एक करोड़ से अधिक श्रद्धालु पहुंचे हैं। बीते साल इक्यानवे दशमलव दो चार लाख श्रद्धालु पहुंचे थे, जो नौ साल में सबसे अधिक थे। भारत और बांग्लादेश के बीच खेले गए मुकाबले में हार्दिक पांड्या के पैरों में चोट लग गई थी, जिस वजह से उन्हें तुरंत ही मैदान से बाहर जाना पड़ा था। जिसके बाद रिपोर्ट्स में बताया गया था कि वह ठीक है और इंग्लैंड के खिलाफ ही वापसी करने वाले हैं। बीसीसीआई के एक सूत्र ने मीडिया रिपोर्ट्स में बताया कि हार्दिक के लिगामेंट इंजरी हुई है, जिस वजह से वह आगे आने वाले तीन और मुकाबलों में भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं बन सकेंगे और साथ ही आगे मुकाबलों में भी उन्हें इंजेक्शन लेकर ही खेलने उतरना पड़ेगा। दूर दराज के इलाकों में नेटवर्क की समस्या होती है, इस दूर करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने डेडलाइन तय कर दिया है। प्रधानमंत्री मोदी ने सभी विभागों से यह सुनिश्चित करने को कहा है कि पूर्ण मोबाइल फोन नेटवर्क कवरेज हासिल करने के लिए मार्च 2024 तक भारत के सभी गांवों में मोबाइल टावर और टीओआई के अनुसार देरी के बारे में चिंता व्यक्त करते हुए प्रधानमंत्री ने इस बात पर जोर दिया कि बांधों के निर्माण के संबंध में स्थानीय लोगों की आपत्तियां हो सकती है, लेकिन वे आमतौर पर संचार नेटवर्क को बढ़ाने के लिए दूरसंचार टावरों की स्थापना के समर्थक हैं।
चौथे एशियाई पैरा खेलों में चौथे दिन भारत के लिए शानदार पदकों का सिलसिला जारी है। पदक भारत के पदकों की संख्या बढ़ी। बैडमिंटन पुरुष युगल एस एच छह वर्ग में शिवराजन सोलाई मलाई और टॉप स्कीम एथलीट कृष्णा नगर एशियाई पैरा खेलों में कांस्य पदक प्राप्त करे। बता दें कि भारत ने पैरा एशियाड में अपने पिछले सर्वश्रेष्ठ पदक को पीछे छोड़ दिया है, जो बहत्तर था। कर्नाटक में सभी परीक्षाओं में मुस्लिम छात्राओं को हिजाब में परीक्षा देने की अनुमति दी जाएगी। यह फैसला कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया की अध्यक्षता में हुई बैठक में किया गया। इसको लेकर प्रदेश के शिक्षा मंत्री एम सी सुधाकर ने घोषणा की कि राज्य में मुस्लिम छात्राओं को सभी परीक्षाओं में हिजाब में उपस्थित होने की अनुमति दी जाएगी। शिक्षा मंत्री सुधाकर ने कहा कि राज्य में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद सीएम सिद्धारमैया की अध्यक्षता में हुई बैठक में कर्नाटक में मुस्लिम छात्राओं को सभी एग्जाम में हिजाब पहनकर शामिल होने की इजाजत दे दी गई है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, नुनू गोलू कुमार, गुड़िया कुमारी मौर्य, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, रविशंकर, दीपक कुमार, धनंजय कुमार, नौसद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत के शानदार फॉर्म पर आप क्या कहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।